Hello guys, most welcome back to our YouTube channel Gyan with Sachin. तो दोस्तों आज के इस कंप्लीट वीडियो में हम बात करेंगे Applied Physics 1st, जो कि Polytechnic 1st semester का एक सब्जेक्ट है, उसके मैराथन क्लास के बारे में। तो आप सभी के Applied Physics में कौन-कौन से मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं और वह एग्जाम में आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं, और आप सभी को विथ सॉल्यूशन पूरी मैराथन क्लास के अंतर्गत कवर कराने वाला हूं। तो चलिए बिना देरी के अपनी इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सभी प्रकार के पीडीएफ और ऑथेंटिक अपडेट के लिए टेलीग्राम चैनल को अवश्य ज्वाइन कर लें, क्योंकि एग्जाम तक डिफरेंट डिफरेंट नोटिसेज आती रहेंगी, डिफरेंट डिफरेंट अपडेट रहेंगे और दिन भर में अधिक से अधिक वीडियोज़ हो जाया करेंगी। बहुत सारे Previous year Paper और नोट्स को आपको टेलीग्राम पे भेजता रहता हूँ, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, आप सभी को वहाँ से मदद होगी। फिलहाल ये लिखा है पॉइंट, पॉइंट आप ध्यान दीजिएगा, बैक लगी तो जिम्मेदारी मेरी। जी हाँ दोस्तों, आप सभी इन क्वेश्चंस की तैयारी कर लीजिए, आप सभी की बैक बिल्कुल नहीं आएगी। फिलहाल अगर Polytechnic 1st semester के महत्वपूर्ण प्रश्न के नोट्स यानी ऑल ब्रांचेज के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, अगर आप सभी को चाहिए तो इस नंबर पे कॉल या मैसेज करके नोट्स को प्राप्त कर सकते हैं। 49 रुपीज़ में ऑल सब्जेक्ट मिल जाएंगे, बिल्कुल नोट्स जो मिलेगा वो हिंदी फॉर्मेट में मिलेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अपनी पीपीटी की तरफ ले चलते हैं, जहां पर हमारे सारे नोट्स अवेलेबल। तो आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन होगा वो होगा कोणीय त्वरण तथा रेखीय त्वरण में संबंध। मतलब दो नंबर में पूछा जाने वाला आप सभी का मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। किस बात का होगा क्वेश्चन? ये आपके डेरिवेशन में पूछा जाता है, ठीक है, डेरिवेशन में पूछा और यह हमेशा पूछा जाता है, ऐसी बात नहीं है कि इस बार की बात है, ये हमेशा पूछा जाने वाला है दो नंबर में। तो चलिए हम इसको डिराइव करेंगे। कैसे डिराइव करेंगे? बहुत आसान वे में मैंने डिराइव कर रखा है। हम सभी जानते हैं कि जो कोणीय त्वरण है, जिसे हम किससे डिनोट करते हैं, अल्फा से। अल्फा का जो फार्मूला होता है D omega upon D T होता है, इसे आपको याद करना होगा या इसे जानना होगा, ठीक है। आप सभी को एक फॉर्मूला पता होगा, v इक्वल आर ओमेगा. अगर ओमेगा की वैल्यू यहाँ से निकालोगे तो आ जाएगा v बाई आर, ठीक है। चलिए ओमेगा की वैल्यू आप सभी ने फाइंड कर ली, इक्वेशन फर्स्ट में हम ओमेगा की वैल्यू को पुट कर देंगे, ठीक है। तो अल्फा बराबर डी अपान डी टी और ओमेगा की जगह पर हमने क्या कर दिया, v बाई आर कर दिया, ठीक है। अब क्या होगा कि इस आर को हम आगे कर लेंगे तो वन बाई आर हो गया और फिर d v upon D T हो जाएगा, ठीक है। तो वन बाई आर तो एज इट इज रहेगा और d v upon D T यानी वेग परिवर्तन की दर, जिसे हम कहते हैं त्वरण। तो आप ए का जो वैल्यू निकालोगे तो आ जाएगा ए इक्वल आर अल्फा और ये प्रूव्ड हो जाएगा। तो कैसा रहा ये डेरिवेशन जरूर कमेंट करके बताइएगा, कितना आसान वे में मैंने आप सभी को कंप्लीट करा दिया। चलिए दूसरे क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं आप सभी के साथ।
अगला हमारा क्वेश्चन होगा कोणीय वेग एवं रेखीय वेग में संबंध। क्या कोणीय वेग और रेखीय वेग में संबंध, इसका हम डेरिवेशन करने वाले हैं आप सभी के साथ। इसमें पहले आप एक फिगर बना लोगे, ठीक है। जैसे आप फिगर बना लोगे, देखो इसमें सर्कुलर मोशन हो रहा है, ठीक है। ये जो आप सभी का एंगल है वो डेल थीटा होगा और जो डिस्टेंस कवर की गई है किसी पार्टिकल ए से बी के बीच में वो डेल एस होगा, ठीक है। रेडियस आपका दोनों जगह सेम रहेगा, आर होगा, ठीक है। क्या है देख लेते हैं, पूरी थ्योरी को हम समझते हैं, ठीक है। माना आर त्रिज्या के वृत्तीय पथ पर गति करता हुआ कोई कण सूक्ष्म समयांतराल डेल टी में, मतलब सूक्ष्म समय अंतराल डेल टी में क्या करता है, जो दूरी कर, तय करता है वृत्तीय पथ पर वो डेल एस दूरी तय करता है आर त्रिज्या के, ठीक है, वृत्तीय पथ पर, ठीक है। जब कोई कण एक समान वृत्तीय गति करता है तो उसका कोणीय व रेखीय दोनों विस्थापन होने के कारण उसके कोणीय व रेखीय दोनों प्रकार के वेग होते हैं। इसका कहने का मतलब है जब कोई भी पार्टिकल एक समान, ठीक है, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन करता है तो उसका एंगुलर और लीनियर दोनों विस्थापन होने के कारण उसमें एंगुलर और लीनियर यानी कोणीय और रेखीय दोनों प्रकार के वेग होते हैं, ठीक है। तो आप सभी चलिए रेखीय वेग को हम v से डिनोट कर रहे हैं और कोणीय वेग को हम किससे डिनोट कर रहे हैं, ओमेगा से डिनोट कर रहे हैं। अब आप सभी को ये जानना होगा कि कोण बराबर क्या होता है। तो कोण बराबर होता है चाप बटे त्रिज्या, ये आप सभी कक्षा नौ या आठ में पढ़कर आए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कोण क्या है, डेल थीटा, चाप आप सभी का क्या है, डेल एस, और त्रिज्या क्या है, आर, ठीक है। तो कोण बराबर क्या हो गया, चाप बटे त्रिज्या, यानी डेल थीटा बराबर डेल एस बाई आर. इसे इक्वेशन हमने फर्स्ट मान लिया, ठीक है। चलिए अब इक्वेशन फर्स्ट मान लिया। अब हम क्या करेंगे कि इक्वेशन फर्स्ट के दोनों पक्षों में हम डेल टी से क्या कर देंगे, हम भाग दे देंगे। तो del theta upon del T कर दिया हमने, और del S upon del T एक तरफ कर लिया, और वन बाई आर हमने क्या कर लिया, इधर की तरफ कर लिया। बात इतना आप सभी समझ चुके होंगे, ठीक है। अब हम क्या कहेंगे कि वी आल्सो नो दैट, हम सभी जानते हैं कि del theta upon del T क्या होता है, ओमेगा। ध्यान रखिएगा कि del theta upon del T जो होता है वो क्या होता है, ओमेगा। इस बात का आप सभी ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर क्या है, दूरी, दूरी बटे समय, दूरी बटे समय, इसे हम क्या कहेंगे, वी कहेंगे, यानी दूरी बटे समय, चाल बराबर दूरी बटे समय। आप फॉर्मूला अच्छी तरीके से जानते होंगे, ठीक है। तो ये v की वैल्यू है और ये ओमेगा है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से एक एक चीज़ देखेंगे। तो del theta upon del T को क्या लिख सकते हैं, omega, one by R as it is रहेगा, और del S upon del T ऊपर जाएगा वी, तो क्या हो गया, ओमेगा बराबर we by are, ठीक है। तो जब वी की वैल्यू फाइंड करेंगे तो वी बराबर आर ओमेगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया मेरे प्रिय साथियों, प्रूव्ड हो गया। क्या हो गया, ये पूरी तरीके से v इक्वल आर ओमेगा आप सभी का प्रूफ हो गया। देखिए यहाँ पर इतने लंबे में गया है, अच्छे से आप लिखिएगा, बहुत अच्छे नंबर आने वाले हैं। चलिए आगे और क्वेश्चंस की तरफ मूव करते हैं। एक नंबर में कई बार पूछ लिया जाता है कि संरक्षी बल बताओ क्या है, ठीक है।
कंजर्वेटिव फोर्स। अब कंजर्वेटिव फोर्स पढ़ लेते हैं और अच्छी तरीके से आपको समझा देते हैं। कोई भी फोर्स है, ठीक है, उससे क्या होगा कि कार्य अगर संपन्न है, कराना है, ठीक है, तो फोर्स तो अप्लाई करना होता है कार्य करने के लिए, ठीक है, तो बल द्वारा संपन्न जो कार्य होगा, ठीक है, जो हमारा कार्य जो संपन्न हो रहा है वो विस्थापन के पथ पर निर्भर न करके केवल अगर प्रारंभिक स्थितियों पर निर्भर करे तो बल क्या कहलाएगा, कंजर्वेटिव यानी संरक्षी बल कहलाएगा, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा कि अगर कोई भी बल द्वारा जो संपन्न कार्य हो रहा है वो विस्थापन का जो पथ है उस पर निर्भर नहीं कर रहा है, ठीक है। सपोज करो ऐसे आप एक लाइन खींच लो, ठीक है, ए और बी पॉइंट है, ठीक है, तो जो हमारा कार्य हो रहा है वो सिर्फ ए और बी पर निर्भर कर रहा है, ना इस हमारे पाथ फंक्शन पर निर्भर नहीं कर रहा है, तो ये हमारा कंजर्वेटिव फोर्स है, ठीक है। अब पूर्ण चक्र में कार्य शून्य होता है, इसका मैं अभी डेली लाइफ एग्जाम्पल भी आपको अच्छी तरीके से दिखाऊंगा। फिलहाल एग्जाम्पल क्या लिखना है आपका, गुरुत्वाकर्षण बल, स्थिर विद्युत बल, ठीक है। इसमें जो सिस्टम है वो प्रारंभिक और अंतिम स्थिति के लिए है, इसमें विस्थापन के पथ पर निर्भर नहीं करता। अगला हमारा है नॉन कंजर्वेटिव फोर्स, वह बल जिनके द्वारा किसी वस्तु को एक जगह से दूसरी जगह में विस्थापित करने में किए गए कार्य का मान पथ पर निर्भर करता है। मतलब यहाँ पर जो भी है वो पथ पर निर्भर करेगा, न कि उसके पहले और अंतिम पॉइंट पर निर्भर करेगा, ठीक है। तो इन बलों को हम क्या कहते हैं, असंरक्षी बल कहते हैं। मतलब जो भी कार्य हो रहा है वो विस्थापन के पथ पर नहीं, विस्थापन के पथ पर निर्भर कर रहा है, न कि ए और बी पॉइंट पर निर्भर कर रहा है। तो ये क्या है, असंरक्षी बल है, इसे हम कहते हैं घर्षण बल, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल मैंने आप सभी को दे दिया। अगला हमारा आता है वर्क एनर्जी थ्योरम। ये भी आपका सिर्फ दो मार्क्स में पूछा जाता है, ना कि फाइव मार्क्स में पूछा जाता है। इस बात का ध्यान रखिएगा, छोटा क्वेश्चन है लेकिन दो और एक नंबर भी आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए हम वर्क एनर्जी थ्योरम को अच्छे तरीके से क्वालिफाई करते हैं, क्लैरिफाई करते हैं और स्टेटमेंट को समझते हैं। किसी वस्तु पर लगाए गए कुल बल द्वारा किया गया कार्य, कोई भी वस्तु है, ठीक है, उस पर लगाया गया जो कुल बल है उसके द्वारा जो कार्य होगा वो वस्तु में गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होगा, ठीक है। कोई भी वस्तु पर लगाया गया जो बल है उससे जो कार्य हो रहा है वो वस्तु में गतिज ऊर्जा के परिवर्तन के बराबर होगा, यानी कार्य बराबर डेल के, और इस डेल को हम क्या लिख सकते हैं, के फाइनल माइनस के इनिशियल, ठीक है। यही तो होगा गतिज ऊर्जा में परिवर्तन, के फाइनल माइनस के इनिशियल, ठीक है। प्रूफ करेंगे क्या है कि एक यम द्रव्यमान की कोई वस्तु है जो यू वेग से गतिशील है, यानी प्रारंभिक वेग जो है यू है, ठीक है, और उस पर कोई बल एफ लगा है, ठीक है। अब बल के कारण वस्तु का जो प्रारंभिक वेग यू है वो परिवर्तित हो जाएगा। अब कोई भी आपका पिंड है, ठीक है, पिंड है, ये हम द्रव्यमान का पिंड है, इस पर फोर्स जब अप्लाई करोगे तो प्रारंभिक वेग जो था यू था, लेकिन अब फोर्स अप्लाई होने के बाद क्या हो गया, इसका जो आपका अंतिम वेग हो गया, ठीक है, वो आप सभी का v हो गया। जब अंतिम वेग v हो गया तथा वस्तु द्वारा जो दूरी तय की गई वो यस दूरी तय की गई, कुछ दूरी तय की गई, हम, हम लोग डेरिवेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो बल द्वारा किया गया कार्य क्या होता है, W बराबर F इंटू एस, ठीक है, ये आप सभी को पता है, इक्वेशन नंबर फर्स्ट इसे हम मान लेंगे, ठीक है। चलिए अब हमने फॉर्मूला देखा ही है, एफ बराबर एम ए होता है, ठीक है, तो एफ बराबर एम ए होता है, तो एफ यहाँ पर है, एम ए पुट कर दीजिए तो क्या मिल जाएगा, एम ए एस हो जाएगा, डब्ल्यू बराबर एम ए एस हो जाएगा, ठीक है। अब हमें गति का तृतीय समीकरण पता है, वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि दोनों पक्षों में एम बाई टू से क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे, ठीक है, क्या कर देंगे, एम बाई टू। अब यहाँ पर भी एम बाई टू कर देंगे, ठीक है, एम बाई टू, तो यम इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों, देख लीजिएगा, मैं एक बार फिर से मिटा कर दिखाता हूँ आप सभी को अच्छी तरीके से। एम बाई टू और फिर इंटू में कर दो एम बाई टू, ठीक है, क्लियर हो गई बात। अब ये टू से टू कट गया, अब यहाँ पर क्या बचा, M B square by two, ठीक है, M U square by two plus क्या बचा, एम ए एस, और एम ए एस क्या है, डब्लू है, तो यहाँ डब्लू लिख दो बराबर में, ठीक है। अब एम बी स्क्वायर और इसको उठाकर लाओ तो माइनस में हो जाएगा M B square by two minus M U square by two equal में एम ए एस, इक्वल में डब्ल्यू एम एस की वैल्यू डब्ल्यू है और M B square by two और minus M U square by two. इसका मतलब है कि गतिज ऊर्जा का फाइनल, यानी इसे हम क्या लिख सकते हैं, देखिएगा यहाँ पर कि गतिज ऊर्जा का फाइनल यानी M M B square minus M U square, तो इसे हम लिखेंगे के फाइनल माइनस के इनिशियल, और इसी को हम लिखते हैं डेल के, ठीक है। अगर हम यू की वैल्यू जीरो कर देंगे तो क्या हो जाएगा, एम बी स्क्वायर हो जाएगा, तो डब्ल्यू की वैल्यू एम बी स्क्वायर हो जाएगी। तो यही छोटा सा प्रूफ है, मुझे लगता है बहुत प्यार से आप सभी के समझ में आ गया है। पीडीएफ आप सभी को मिल जाएगी, ठीक है, आप सभी इस नंबर पे कॉल या मैसेज कर लेना, आपको पूरी पीडीएफ सभी सब्जेक्ट की मिल जाएगी, ठीक है, विथ हैंड रिटन नोट्स। जैसे चीज़ें देखिए, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है तो यहाँ पर मैंने इसको हाईलाइट कर रखा है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके की चीज़ें आपको मिल रही हैं, और सभी सब्जेक्ट के नोट्स की जो प्राइस है क्या है मेरे प्यारे साथियों, वो फोर्टी नाइन रुपीज़ है, ठीक है। चलिए दूसरे क्वेश्चन की तरफ आप सभी को लेकर चलते हैं। आप सभी कहेंगे कि घर्षण जो है वो पीछा ही नहीं छोड़ रहा है, ठीक है, तो सही में पीछा नहीं छोड़ रहा है, यहाँ पर भी घर्षण है और ये पूछा भी जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अब घर्षण क्या है, बहुत सिंपल सी डिफिनीशन मैंने लिखी है, शायद आपको भी मज़ा आ जाए। जब एक वस्तु को दूसरी वस्तु पर पिघलाया जाता है, फिसलाया जाता है, ठीक है, तो उनके संपर्क पृष्ठों के बीच ऐसे बल उत्पन्न हो जाते हैं जो वस्तु के फिसलने का विरोध करते हैं, घर्षण बल कहलाते हैं, ठीक है। कोई भी दो पृष्ठ है, ठीक है, जब इनको एक दूसरे के बीच में क्या किया जाएगा, फिसलाया जाएगा, तो इनके बीच में जो घर्षण होता है, ठीक है, जो विरोध होगा, फिसलने का जो विरोध होता है, ठीक है, इसी गुण को हम कहते हैं घर्षण, ठीक है। और यही हमारा जो गुण है वो घर्षण है, और इस प्रकार जो बल लगता है वो घर्षण बल होता है, ठीक है। बाकी इसमें क्या-क्या और भी चीज़ें पूछी जाती हैं वो समझेंगे, ठीक है। वो पूछी जाती है टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन, ठीक है। टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन में दो तरीके के फ्रिक्शन है, ठीक है, दो या तीन तरीके के, ठीक है। एक तो स्टैटिक फ्रिक्शन है, ठीक है, पिंड की विरामावस्था में पिंड पर लगने वाला घर्षण बल जो स्टैटिक फ्रिक्शन होगा यानी स्थैतिक घर्षण बल होगा। और पिंड के गतिमान अवस्था में पिंड पर लगने वाला जो बल होगा वो क्या होगा, स्टैटिक फ्रिक्शन तो आपका विरामावस्था में है, और गतिमान अवस्था में क्या होगा, गतिक घर्षण हो जाएगा। तो सीमांत घर्षण क्या होता है, स्थैतिक घर्षण बल का चरम मान जो होता है वो सीमांत घर्षण बल कहलाता है। जो भी स्टैटिक मोशन है, ठीक है, उसका जो अधिकतम मान होगा यानी चरम मान होगा, ठीक है, वही सीमांत घर्षण बल कहलाता है, लिमिटिंग फ्रिक्शन कहलाता है। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एक नंबर में, ठीक है। चलिए अब हम लॉज ऑफ फ्रिक्शन देख लेते हैं, ठीक है। तो लॉज ऑफ फ्रिक्शन में कई सारी चीज़ें हैं। स्थैतिक घर्षण संबंधी नियम है, यदि वस्तु गतिमान नहीं है तो स्थैतिक घर्षण बल जो आप एफ एस का मान निम्न संबंध द्वारा व्यक्त किया जाएगा, ठीक है। एम एस जो है आप सभी देख सकते हैं कि म्यू एस एन, मतलब देखिए यहाँ पर जो म्यू एस है वो स्थैतिक घर्षण गुणांक है और एन जो है नॉर्मल है। अब एफ, आप एफ बराबर म्यू आर का डेरिवेशन भी किए होंगे तो कुछ इसी तरीके का है। मैं आगे आपको और भी दिखाता हूँ जहाँ पर आपको एकदम पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। और ये देखिए कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन मिल गया ना, तो यही है एफ बराबर म्यू आर, ठीक है, वो इसका थोड़ा सा बिगड़ा हुआ रूप है, ठीक है। तो coefficient of friction F directly proportional to R, जिसे हमने वहाँ पर एन लिखा था वो यहाँ पर आर है, ठीक है, जिसे हम कहते हैं रिएक्शन, आपका रिएक्शन फोर्स है, अभिलंब प्रतिक्रिया बल है, ठीक है। और म्यू की जो वैल्यू होगी म्यू बराबर एफ बाई आर होगा और एफ बराबर म्यू होगा, और म्यू जो है वो आप सभी का कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है, ठीक है, यही आपका कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है। और अगला हमारा है एंगल ऑफ रिपोज, ठीक है, ये भी पूछा जाता है। एंगल ऑफ रिपोज का मतलब क्या होता है, ठीक है, कि ये कितना एंगल बना दे, ठीक है, ये कितना एंगल बना दे जब जो हमारा पिंड है वो फिसलने की स्थिति में हो, ठीक है। मतलब ये ऐसे मान लो ये ऐसे रखा है, ठीक है, तो इस पर हम कुछ रख रहे हैं तो ये नीचे की तरफ सरक नहीं रहा है, लेकिन इसके एंगल को जब इस तरीके का एंगल बन गया, जब ये फिसलना स्टार्ट कर दे, जो ये एंगल बन रहा है उसे हम कहते हैं एंगल ऑफ रिपोज, ठीक है।
कोई भी देखिए लिखा है कोई भी इंक्लाइंड सरफेस का क्षैतिज से बना वह न्यूनतम कोण है, ठीक है, जिस सतह पर रखा पिंड सरकने की प्रवृत्ति रखता हो एंगल ऑफ रिपोज कहलाता है, ठीक है। इसके आप देखेंगे तो दो कंपोनेंट होंगे, एक तो आपका एम जी साइन थीटा होगा और एक एम जी कॉस थीटा होगा, और ऊपर की तरफ आपका आर होगा, ठीक है, अवलंब प्रतिक्रिया बल, ठीक है। तो कुछ इस तरीके का एंगल ऑफ रिपोज होता है, ठीक है। अब अगर सीमांत घर्षण संबंधी नियम में आप एंगल ऑफ रिपोज को अच्छी तरीके से लिखना चाहते हो तो सीमांत घर्षण की स्थिति में एम जी साइन थीटा जो होगा, ठीक है, देखिए एम जी साइन थीटा जो है उसकी वैल्यू जो होगी, आप अप्लाइड मैकेनिक्स जब पढ़ेंगे सेकेंड सेमेस्टर में कुछ बच्चे, ठीक है, तो वहाँ पर आप सभी को पता चल जाएगा कि न्यूमेरिकल किस तरीके से सॉल्व करेंगे। तो एम जी साइन थीटा जो होगा वो आप सभी के एफ एस के बराबर होगा, जो आर होगा, ठीक है, वो एम जी कॉस थीटा के बराबर होगा, ठीक है। तो एम जी साइन थीटा बराबर एफ एस और आर बराबर जो हो गया वो एम जी कॉस थीटा हो गया, ठीक है। अब हमें एफ एस जो है वो एफ एस बराबर म्यू एस आर, यानी स्टैटिक में हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो म्यू की जगह म्यू के साथ यस लगा देंगे, ये तो हमारा फॉर्मूला ही है, ठीक है, इसे आप जानते हैं। अब हम क्या करेंगे, अब हम एफ एस की जगह पर क्या लिख देंगे, एफ एस की जगह पर हम म्यू एस आर की वैल्यू है और आर की वैल्यू जो है एम जी कॉस थीटा है, ठीक है, आर की जो वैल्यू है वो एम जी कॉस थीटा है, तो म्यू एस और एम जी कॉस थीटा, और एफ एस की वैल्यू जो है वो एम जी साइन थीटा है, तो एम जी साइन थीटा बराबर mu S M G cos theta, और म्यू एस जब वैल्यू निकालेंगे तो M G sine theta upon M G cos theta हो जाएगा, एम जी से एम जी कट जाएगा, sine theta upon cos theta, mu S बराबर टेन थीटा बचेगा। तो ये आपका क्या है, एंगल ऑफ रिपोज है, जो कि मैंने आप सभी को दिखा दिया, ठीक है, कुछ इस तरीके से। और आप सभी ये जो फिगर है इसे आप ज़रूर बनाइएगा, और जो आर के इक्वल में होगा एम जी कॉस थीटा होगा, और आप सभी का एफ एस जो है वो उसके M M G sine theta के इक्वल में होगा। जब न्यूमेरिकल हम सॉल्व करते हैं तो कुछ इस तरीके से हम लेते हैं, ठीक है। आप अप्लाइड मैकेनिक्स में अच्छी तरीके से समझ पाओगे। और चलिए और क्वेश्चन की तरफ आप सभी को लेकर चलते हैं। कभी-कभी क्या पाँच नंबर में पूछा जाता है ये फाइव मार्क्स में, इसको हम एक सिंगल वीडियो में अच्छी तरीके से कवर करेंगे। किसको, पलायन वेग और पलायन ऊर्जा को, ठीक है। वह न्यूनतम वेग जिसे किसी वस्तु को ऊपर फेंकने पर वह पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से बाहर निकल जाती है और वापस लौट कर नहीं आएगी, उसे हम कहते हैं पलायन वेग, ठीक है। वह गतिज ऊर्जा जो वस्तु को पलायन के लिए दी जाती है पलायन गतिज ऊर्जा कहलाती है, और इसका वैल्यू क्या होता है, ठीक है, 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो ये था आज का कंप्लीट वीडियो, और कुछ इसी तरीके के इन्फॉर्मेटिव क्वेश्चंस आप सभी को देते रहेंगे, और जब लास्ट मोमेंट आ जाएगा तो वहाँ पर बड़ी-बड़ी क्लासेज आप सभी को करा करके बढ़िया ढंग से आप सभी की पूरी तैयारी को कंप्लीट करा देंगे। तो फिलहाल नोट्स अगर आप सभी ने नहीं लिए हैं तो इस नंबर पे कॉल कर लीजिए, मैसेज कर लीजिए, ठीक है, आपको नोट्स दे देंगे और अपनी प्रिपरेशन को अच्छे तरीके से करते चलिए। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, tata, love you all, take care.